आप लोग कैसे हैं आईए इस वीडियो में हम लोग रिप्रेक्टिव इंडेक्स से रिलेटेड इस प्रोब्लम को सॉल्व करते हैं प्रेविएस वीडियो में भी रिप्रेक्टिव इंडेक्स से रिलेटेड कुछ प्रोब्लम को सॉल्व किये हैं मेरा question है, the refractive index of medium first with respect to medium 2 is a 3 by 2, what is the refractive index of medium 2 with respect to 1? solution करते हैं, दिया हुआ है, refractive index of medium first, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, new refractive index of medium first with respect to new 1, 2, new 1, 2 का मतलब होता है, refractive index of medium first by refractive index of medium 2, तो new 1, 2 का विलू आपका कितना given है, यह दिया हुआ है, 3 by 2, ओके, तो हमें लिकालना क्या है, what is the refractive index of medium 2 with respect to 1, मींस आपको लिकालना है, refractive index of medium 2 with respect to 1, तो यह हो जाएगा आपका, इसको ऐसे लिख सकते हैं, refractive index of medium 2 by refractive index of medium 1, तो new 2, 1 इसकल 2 क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा, देखिए, new 1, 2 का विलूर मिंस, refractive index of medium first, और refractive index of medium 2, तो यह आपका खेले हो जाएगा, 3, 2 by 3, तो यह आपका एंसर होगे, that means, आप यहाँ से याद कर सकते हैं, कि refractive index of medium, कोई medium का, 1 medium with respect to 2, इसकल 2, 1 by new 2, यह होगा, डायट इसे हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं, new 1, 2 into new, 2, 1 is called to 1, 1, means, refractive index of 1 with respect to 2 into refractive index of 2 with respect to first, दोनों का पोड़क्ट 1 होगा, I hope, यह question को समझ गए, second question है मेरा, find the refractive index of glass with respect to water, where refractive index of glass with respect to air is 3 by 2, and that of water with respect to air is 4 by 3, आईए solve करते हैं, देखिए, लिकालना का है, find the refractive index of glass with respect to water, तो new of glass with respect to water, new GW का मतलब, refractive index of glass with respect to W, इसको हम लोग ऐसे फिलिख सकते हैं, NGW, refractive index of glass with respect to water, लिकालना है, what, इभेलो लिकालना है, इसका, given और क्या दिया हुआ, वियर refractive index of glass with respect to air, एक given में आपका है, refractive index of glass with respect to air, इसकल दिया हुआ, 3 by 2, और refractive index of the second diet, water with respect to air, वार्टर with respect to air, इसे दिया हुआ, 4 by 3, एक given है, यह तो हमको लिकालना क्या है, रिप्रेटिटिश गलास with respect to water, लिखेंगे हैं हम लोग, कि वह बतार कि, NGW, जी मिन्स क्या हो गया, NGW, मिन्स आपको लिकालना है, रिप्रेक्टिश गलास with respect to air, वार्टर, इसका भेलो लिकालना है, ठीक है, हम लोग, ऐसे भी कर सकते हैं, रिप्रेक्टिश गलास with respect to air को हम लोग, सिम्पल रिप्रेक्टिश इंडेक्स अफ गलास भी बोलते हैं, कि यहां लिख सकते हैं, रिप्रेक्टिश इंडेक्स अफ गलास with respect to रिप्रेक्टिश इंडेक्स अफ एर, इन्टो रिप्रेक्टिश इंडेक्स अफ एर, इन्टो रिप्रेक्टिश इंडेक्स अफ वाटर, यह लिख देएंगे, तो रिप्रेक्टिश इंडेक्स अफ एर का रिस्पेक्ट्टे एर का रिप्रेक्टिश इंडेक्स का रिस्पेक्ट अथार तो यहां से सिंपल भेलू आप दे दिए एक प्रेन गलास भी तुट रहे हैं मिन्स कर में ज़ाए थी रीबाइट टू ओके इंटू कितना हो जाएगा रिप्रेक्टिम डेक्स ऑफ वार्ट भी तूझे लट जाएगा ते हो जाएगा तो आपको कितना हो जाएगा इसको आप डिशन भी कर सकते हैं चैनल से होते हैं यह आपका रिप्रेक्टिव इंडेक्स हो गया नाइन बाइट तो यह ओप यह कोश्चन को भी आप लोग समाज गया होंगे यह शिम्पल है आपको यह बात को देहान अगर समाज में नहीं आते हैं कि कोई भी मेडियम का अगर रिप्रेक्टिव इंडेक्स दिया हो तो उसको वीट रेस्पेक्ट्टू एर करते ही हैं इसी तर रिप्रेक्टिव गलास विद्ट राक्ट वेट रापका नाइन बाइट लेका लगया तो अब आपके सारे कोस्चन को समझ गये होंगें आगर कोई भी प्रो प्रब्लम को शेंड करेंगे कुछिस करूँगा कि आप प्रोब्लम को क्लियालकर स्व्ल्व करने के लिए थैंक्स इसी तरह आप हमें सब्कूर्ट करते रहें बाइस नेक्स्ट वीडियो में हम लोगें प्रोब्लम लेकी आएंगे हैं